हाय अमी सारंगे ये Childhood Love के ऊपर एक न्यू स्टोरी है। इस कहानी का कैरेक्टर हम स्टोरी में ही जान लेंगे, सो देर न करके स्टोरी स्टार्ट करते हैं। हाय, मैं जियोन जंगकुक, लोग मुझे जेके भी बुलाते हैं। मैं मिस्टर किम नामजून और मिसेस किम सियोक जिन का छोटा बेटा। मैं कितना कूल, हैंडसम और एडल्ट हूँ ना? हम्म, लेकिन मैं जिसे पसंद करता हूँ उसके लिए इन तीनों में से मैं एक भी नहीं हूँ, क्योंकि उसके लिए मैं क्यूट नॉटी बेबी ब्रदर हूँ। हाँ, वो मुझसे बड़ी है, लेकिन ज़्यादा नहीं, जस्ट दो साल। मैं उसे कभी प्रोफेशनली प्रपोज नहीं किया, लेकिन बहुत बार बता चुका हूँ कि मैं उसे पसंद करता हूँ, प्यार करता हूँ। मुझे पता है वो भी मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, लेकिन मानता नहीं कभी। दो दिन बाद मेरा बर्थडे है, मैं ट्वेंटी इयर्स का हो जाऊँगा, तब मैं उसे प्रपोज करूँगा। मैं उसे बचपन से ही प्यार करता हूँ, चौदह साल पहले उस दिन से। ये जो बच्चा देख रहे हो ना, ये मैं ही हूँ, सिक्स साल ओल्ड का जंगकुक। एक दिन हमारे स्कूल में बहुत जल्दी छुट्टी हो जाता है, तो मम्मा तो नहीं आया था, इसलिए मैं खुद ही निकल गया। ऐसे में तो स्कूल से विदाउट गार्जियन निकलने नहीं देते थे। मुझे ठीक से याद नहीं, लेकिन मैं निकल गया था और मैं सोचा था कि घर अकेले जाके मम्मा को सरप्राइज दूंगा, तो मैं घर के लिए निकल पड़ा और हाँ, मेरे ही वजह से उसका एक्सीडेंट हो गया था और मैं कुछ भी नहीं कर पाया। मेरी जान बचाने के लिए वो खुद के बारे में थोड़ा सा भी नहीं सोचा। ये बात ही मुझे उसे पसंद करने में फोर्स किया। हाँ, मैं उसे तब से पसंद करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन एज ए सुपर वुमेन। जब मैं उससे मिलने हॉस्पिटल गया, वो मेरे ऊपर थोड़ा सा भी गुस्सा नहीं हुआ, सिर्फ मुझे कहा कि अच्छी तरह से मम्मा डैडी के बात सुन के चलना चाहिए। इस इंसिडेंट के बाद से मैं उसका अच्छी तरह से ख्याल रखने लगा, उसको खिलाना, उसका पसंदीदा बुक्स ला के देना, उसके साथ टाइम पास करना। ऐसे ही स्टार्ट हुआ मेरा Childhood Love story. वो देखो आ गई मेरा प्रिंसेस।
जंगकुक जंगकुक जल्दी चल, क्लास स्टार्ट हो जाएगा। ओहो हाँ तो चल मैं जा रहा हूँ। ये जो बंदा मुझे अभी अभी बुला के गया, ये मेरा बेस्ट फ्रेंड सुगा, ये मेरा प्रिंसेस की छोटा भाई। ओहो मैं तो एक बात बताना भूल ही गया, मेरा प्रिंसेस का नाम है किम ताई यंग, प्यार से लोग उसे ते बुलाते हैं। जंगकुक तो क्या आज आएगा भी या मैं चला जाऊँ? जल्दी आ। हाँ आ रहा हूँ, मुझे लेट हो रहा है तो इसलिए बाय बाय। कुछ दिन से मैं ठीक से वीडियो नहीं दे रहा था इसलिए सॉरी। एक्चुअली मुझे ये समझ ही नहीं आ रहा था मैं किस टाइप का स्टोरी बनाऊँ, और ये स्टोरी मैं अलग ही टाइप का बनाई हूँ तो मुझे पता नहीं कि ये कैसा होगा। देखते हैं कैसा होगा। मुझे इतना प्यार देने के लिए thank you सांगा, बाय बाय।